सब्सक्राइब दोस्तों स्वागते आपका देशी क्रिप्टों मैं मैं हूँ आपका होस्ट और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो विचारे डर जाते हैं कोई नीचे जाता है कभी उपर जाता है तो मैं यह कहना चाहता हूं कि जित नई बात नहीं है होता रहता है हर ज़गा पर होता है हर किसी चीज में होता है अपर निचे कह जयंके होगी इंसानों पर या तो यह करो कि अगर तुम्हें थोड़ी बहुत ट्रेडिंग की समझ है कैसे मिलब प्राइस अगर तुमने काम किया है कुछ बाई और सेल किये हैं पहले तो क्या करो कि अगर जब घटता है एक दम से घट रहा है तो उस टाइम पर बेच के नीचे फिर खरी लेना अगर अगर मान लेते हैं ऐसा ही डर लग रहा है कि या बहुत नीचे चले जाएगा प्राइस वरना अगर थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन है एक या दो परसेंट का मान लेते हैं एक दो परसेंट भी बहुत ज्यादा होता है जीरो पॉइंट पाइप परसेंट वन परसेंट जा स्यादा टू या थ्री परसेंट कभी कभी तो उससे जादा भी चला जाता है अगर इतरना फ्लक्चुएशन हो रहा है कुपन नीचे जा रहा है वहाँ पर घबनाने की जरुबत नहीं है क्योंकि यह पूरा जितने भी बायर्स है पूरे ऑल ओवर्वर्ड के वो सारे ल बाफिक के चलो कि अगर इतरन यहां पर के यहां पर हो जाए 52,000 का मान लेते हैं और बाकियों के एक्सेंज में चला यह 55.000 यह तो लोंड़े यहां से निकाल के वहां न कर दे हुआ निंवा न बेज़ दिए समझोना है बात को तो यह जो एक्शेंज के प्राइस होते हैं स सब ज़गा पे उपर नीचे हो रहे होते हैं उस टाइम पे तो वहां के हिसाब से हो रहा है तो उस पर घबराने की जरुवत नहीं जिसमें ट्रस्ट रखा है वो पूरा ट्रस्ट रखो और दो चीजे हैं ट्रस्ट का मदलब यह नहीं कि तुम नीचे ही डूब गए मान्या कर नहीं हो तुम आके यहां पर को बड़े एमांट की इंवेश्मेंट कर दे रहे हो वह सब चीजों को खासा ख्याल लगो अभी लड़के कहते हैं कि यार भाई साब काम की बात बताया करो यह सारी चीज हैं यह काम की बाती तो हैं जो मैं बोल लोग हैं जिनको कहीं यह चीज फिर वो ट्रेणिंग फिर यह हो अरे हमने शेयर मार्केट पर थोना जाना है यार हमें इतना बताओ कि बाई कैसे करें सेल कैसे करें खतम कहानी प्रॉफिट और लॉस तो हम भी देख रहे हैं क्या है इतना क्रिप्टो करेंसी में को इतना टिपिकल है क्या मामला यहां पर जाओ पैसा डालो खरीदो बेचो खतंगानी क्या करना है सेयदा उसके साथ साथ क्या होता है अपने आप चीज़ें आती है कोई बताएगा कोई सिखाएगा नहीं इस चीज को धीरे धीरे तुम देखो कि यार प्राइस बढ़ने है यहां पर निकालता हूँ जब तुम्हे ऐगा कि आज फिशले वार ये गलती करीदी अभी ये गलती नहीं कर दो ये धब दिरे करके आती है अ번 मैं लॉड़न से कहा है कि कि यह जो एथिरियम है इसमें ने कहा है कि ये चीजे जो है नए ये पांच चीजे जब भी ट्रेडिंग करते हो तो देख लेना कि कि किस चीज पर तुम कर रहे हो कहां पता जाला तुमने यहाँ बिटकोईन सेलेक्ट किया है यहाँ पर दो प्राइस में खरीद रहो बिटको किसी हो जाएगी समझना चीजों को अरड आ जाएगी कभी-कभी लेकिन कभी अगर नहीं आई मानलिया मैच कर गया प्राइस किसी से फिर क्या कर लोगे तो हर चीज को देखना है चोटी-मोटी चीजों पर ध्यान लखना है और यहां पर बताने का मकसद सिर्फ इतना ही है कि आप लोग को छोटी-मोटी चीजे समझा दी जाएं जिससे आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं हो कुल मिला के आपकी मदद करने के लिए ही यह चैनल बनाया है इसमें कोई ऐसा है नहीं कि दुनिया पर के ओंजी-पंजी-चौंजी-चौंजी-ची यह सारी चीजे चल ल आप कई सारे लोग ऐसी विश्वास रख लेते हैं दूसरी चीजे भी समझो इसके साथ में बता रहा हूं तुमको लाइट कोईन के है ना लाइट कोईन जो तुम किसी भी कोईन को पर्चेश करते हो लाइट कोई एसर पीधियम पहले उसको देखो उसके बारे में थोड़ से कोईन है जैसे एथिरियम है तो एथिरियम के कमपेरिजन में है आयोटा है इसके अलावा काड़ानो है इसके अलावा तुम्हारा एक EOS करके वो भी है शायद है ना ये सारे एथिरियम के कमपेरिजन वाले कोईन है यानि कि जो एथिरियम पे काम कर रहा है जो एथिरियम करने ही कोशिश कर रहा है ऐसे फीक्र्स लगाने कोशिश कर रहा है जो पहले किसी प्रोटोकॉल में नहीं टो इ Θ हाद दूसरी चीज यह नहीं देखु कि मारकेट में जो बन्दे हैं जो चीज सैनक जाने हैं जिनने ट्रेडिंग करते हैं कि लिख्यग लूप जेसे बात हैं कुछ लोग चलो कोई ब Sans लेंगर कि दूसरी चीज से ग कमें ऑ सींड़ में इसाई लेनी है अभी इसका प्राइस कितना बड़ा है मानिया कुछ कॉइन ऐसे होते हैं जिसे सदन ग्रोथ होती है नौ रुपे का चल रहा था काड़ा नो दो चार रुपे का था उसके बाद तो इतना बड़ी है बिल्कुल इसी महीने मेरे इसाब से यह ग्रोथ होती है अभी तुमने यह भी देखना है कि अभी अभी उसमें इतनी ग्रोथ आई है एक दम से जो कोईन दस गुने पांच गुना शे गुना बढ़ जाए तो थोड़ा थमेगा भी थोड़ा नीचे भी ज चीज होती तो उस चीज को भी ध्यान रखना है कोई चीज बड़ी है तो यह फैक्टर्स के जहां चलना है पहले कउइं पर देखो क्या चीज हो कोईन है कितने का वो कईन है और तीसरी बात कि उसके आपकमिंग आने वाली फूचर में उस पर क्या चीज़ें होंगी अगर जी चीज के competition में भौजा चीदे आर किये तो फिर उस में से ज्यादा कोईन पर इन्वेस्ट करना बेगार है का तुम विश्वास करके विश्वास खुद परिसान हो जाएगा विश्वास करें भाई तुव विश्वास रख मैं निकलना है ठीक है ना ऐसा नहीं करना है देखो चीजों को समझो और तप आगर तब तुम्हें लगता है कि यार यह कोईन बढ़िया है उस वक्त पर तुम तो यह coin बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, समझ लो मेरी बात को, अभी तो starting हो रही है, अभी तो तुम को पता चला, कितने लड़के हैं जिनको पता है, तो मेरे जैसे मैं बोल ला हूँ, कुछ यहां सुन लेते होंगे, दुबारा देख लेते होंगे, ऐसी धीरे धीरे पता चलत यह भी है, यह भी है, तो मैं कहा रहा हूँ कि उस चीश को समझो, अभी बहुत सारे लोग को पता नहीं है, अभी तो आसली लोग आने बाकी है, जब तक यह बाद में धीरे धीरे सारे लोग गुज जाएंगे, कि यह हो है, और उस टाइम में सो जो कितना प्राइस बढ़े पूरा जो चल ला है, मैं तुम से कह रहा हूँ बहले दुनिया के एक्सपर्ट कहें न कहें मैं तुम से कह रहा हूँ, यह पूरा बबल ऐले है, मानके चलो इस बात को, यह जो प्राइस का फेल done देख तो यह सारे बबल प्राइस हैं, इसकी कोई इतनी कॉश्ट होड़ना ह अगर मैं कोस्त मानूं जा से ता 50 रुपिया जा से ज़ादा बिटकोईन के अगर मैं माननू माननो की ज़्यादता लोगों ने अडॉप्ट कर लिया है तो 100 रुपिया ठीक है ना काईदे में तो यह एक टेक्नॉलजी है काईदे में एक चत तरीका है लेकिन आप कहते भी हो सौ संबकर हैं में 80 रुपिया गर मानन लेने को हो तो मैं मानने 50 रुपिया खरीदे मैं 10 रुपिया बहुत जादा है 100 रुपिया है इक करेंजिये जू दू साट्पयसाट रुपकर आ किते हैं ऐसा कुछ नहीं होता है हवाएं हैं चलती रहेंगी चलती रहेंगी किसी दिन आएगी आधी और सब उडाके लिए जाएगी जितने घर बने हैं यह तंबू गाड़े हैं तुम लोगोंने सारे के सारे उड़के निकल लोगे अब यह नहीं पता ही बबल फेज कब खत है नए वीजन के साथ आ रही है तो इतनी सारी चीजां आगई मार्केट पर बहुत अच्छी चीजां लेकर आ रहे हैं हर जगह पर जो चीजां आ रही है वह किसी ने किसी सॉल्यूशन को लेकर आ रही है ब्लॉक्चेन पर उस पर ब्लॉक्चेन के आधार पर ब्लॉक्चेन बहुत तगड़ी चीज है तभी तो ये सारे कॉइन इवाल हो रहे हैं क्यों हो रहे हैं ब्लॉक्चेन की वेसे तो हो रहे हैं ब्लॉक्चेन है टेक्नोलजी बहुत तगड़ी जो आगे है उस पर जो कॉइन बनके आये हैं उस पर जो कंपनी काम कर रही है जो उस पर ग्रूप काम कर रहा है उसका नाम है Ethereum, XRP, XRP तो coin है लेकिन उनके नाम है ठेक है ना उनकी जो community है वो है Ethereum, वो है Bitcoin, उसके बाद जो लोग काम कर रहे हैं फिर वो कर रहे हैं तुमने उस चीज को समझना है ठीक है तो यह सारी चीजे है फेज prices पर जो चल ला है वह बबल का चल ला है चाह से बोलेगा English में तुम्हारा सामने है ना को सही तरीके से रफाटेदार English तब बंदे सोचेंगे यार बंदा प्रोफेशनल है बहुत चीजा आती इस बंदे को तुम्हें क्या बता लोटने का background कहा है तुमने कौन सा देखा है आरे camera के पीछे बहुत सारी चीजें होती है ब बाकी मैंने bitcoin के regarding बहुत लोग कुछते हैं bitcoin में तुमने कभी सुना मैं बात करता हूं with 1 बिटकोइन पर मैं खरीदने को बोलता हूं ना मैं बेचने को बोलता हूं मैं कह रहा हूं कि मैं कभी मुझे transaction करना होता है in case कभी करना पड़ जाए तब यह बिटकोइन के करता हूं वरना कोई ऐसा बिटकोई से लगाओ नहीं है कुछ वो नहीं है करेंसी बहुत बढ़िया है बिटकोईन जो परपर्ज है बिटकोईन का वह बहुत अच्छा है लेकिन प्राइसस के साब से देखूं तो बिल्कुल हद ही हो गई है और बिटकोईन के कंपैरिजन में बहुत सा बहुत अगड़ी चीज़ें हो रही है एपल भी डल गया है उनके अंदर आयूस भी है उनके अंदर एंड्रोइड भी है एक ही फॉन में चार चार ओप्रेटिंग सिस्टम मिलेंगे कल लो जो कनना है ऐसी चीज़ें बन गई है इतने बड़े प्रैक्स पर मत जाओं बता र करी है और जैसे बैगे लेगा ना रिवर्स वाला तो पांच वे गेर पे और सबसे तेज भागने वाले जो गाड़ी होगी मुझे नहीं पता कौन सी गाड़ी है एक वीडियो बनाई थी मैं गाड़ी के उपर भी एक हम भूल गया हूं वो गाड़ी के जो पांच वे लिग एक वह लोग भी मार्केट पर इनकीAm मार्केट पर आएंगे वो जब आएंगे तो प्राइस और बढ़ेंगे लोंडे बेच का रहे हैं जिनके पास हैं बिटकोई नो बेच का रहे हैं अभी बेच ही कहा है अभी यहां देखो ने मार्केट में क्या चल ला है मुस्किल से 0.2 0.5 1.0 यहां चल ला है 0.9 0.3 अभी त लखे हैं अपने पास सो बिटकोई हजार बिटकोई फंद्राजार बिटकोई वो मार्केट में जिस दिन वो निकल गए बहार और उनने मैंने एक वीडियो देखिए समझ ले ना जिसने यहां तक देखिए वो समझ जाएगा तीस लाग रुपे में एक बंदा है चार्ली ल चाहोगे तो बंदा कहा रहता है उसने गोल मोल यवाब दिया लेकिन उसने जो समझाया बात में जो बता चली है बात वो पता चली कि उसका कहना था कि अगर तीस लाग तक भी जाता है तो वह निकाल देगा अब यह सोचों कि जिन बंदों इने बहुत ज़्यादा बिटको पाइन के लिए जो कम्यूनिटी बना रहे हैं यह लोग बाहर बैठके कि यह होगः वह होगः सिर्फ ऑवैरनेस बनाने के लिए पता है सबको कोई नहीं बना रहेगा कोई नहीं बचा रहेगा ऐसा फंदिंग करने वाले बैठत है 15 लोग की टीम है और शेर की कीमत चली है आपर 50,000-60,000 शेर की कीमत चल लिए 10,000-15,000-50,000 जो भी मान के बैट तो इतने चल लिए अब तुम यह बताओ यार फेजबुक में 2,000-100,000 लोग काम करते होंगे फेजबुक पे इंडिया में उसकी ब्रांच ए बाहर उसकी ब्रांच है जिस देश में कहुं वहाँ उनने खोला होगा इकोषने कुछ नगोच उन लोग के शेर के मार्य है वह 18,000 के समत्री होंगे अब exact price नहीं परता मुझे लेकिर इतने ही होंगे ना 1820 रुपे Facebook का जो share है भाई वो Facebook जो है वो तो कियो तुम social media देख रहे हो आगे से ठीक है ना WhatsApp उनने कर रहा है अपने उसमें दूसरा वो artificial intelligence पर काम कर रहे है जो आने वाले समय की वो है मानते हैं हमाँ थोड़ी complexity है share market पर लेकिर अगर इसका मतलब यह है कि अगर complexity ना हो चीज़ें खाली ऐसे ही हो कि पैसे डाले और खरी दे तो इतने दाम बढ़ जाएंगे कि हा यह दाम इसले बढ़े हैं आदे से जादा ब्लॉक्चेन पर ब्लॉक्चेन के नाम पर हवा फेला रहे हैं कि ब्लॉक्चेन पर यह application पांच शे लोग बैटे हैं पीछे से 10-15 रुपर बहुत होते हैं जाके शेर में देखो सही कितने सब्सक्राइब बढ़ा कोई लगता है नम पूरी कमपनी डूबेगी न तब जाके तुम्हारा शेयर जाएगा अब यहाँ पर क्या होगा जटके में निकलेंगे चीजे और आधे जो कुछ कोईन है उनके बीचे तो कोई कम्यूनिटी ही नहीं कोई कमपनी नहीं बिटकोई पर चल ली रहा है बस यह चली रहा है बस पत जाके आगे काम करो वनना ऐसी कुदो मार्केट में बड़ी दिक्क्रत हो जाए कि तुम लोग के लिए ठीक है न हर चीज़ पर करते हो प्रॉफिट लो नफा निकालो बैंक पर डाल अपना पैसा जतना नफा हुआ है जितने का तुमने लगाया उतने का नफा निकालो उतन वाचिंग दिस वीडियो जिजिस को अच्छा लगा लाइक करना वनना शेयर करना सब्स्राइब करना थैंक इस सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो आपसे फिर मुलागा दोगी अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैमारा